हलो दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ नेशनल स्कॉलर्शिप पोर्टल के बारे में जी हाँ भारत सरकार की तरफ से अब जो भी राजकिय स्तर पर या राश्ट्य स्तर पर स्कॉलर्शिप दी जाती है स्टुडेंट्स को उसके लिए पोर्टल बनाया हुआ है नेशनल स्कॉलर्शिप पोर्टल और इस पर अब दो हजार भी सिक्षिस सेशन के लिए यह स्कॉलर्शिप के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं आप किस तरीक दो केटेग्री में ब्रॉडली आप अप्लाई कर सकते हैं, एक अप्टू 10 यानि दस्वीं क्लास तक के स्टुएंट्स के लिए जो स्कॉलर्शिप अविलेबल हैं, दूसरा दस्वीं के बाद यानि ग्रेजुएशन, पोस्ट गेजुएशन से रिलेटेड जो देख सकते हैं कि क्या उसमें आपको grant मिलेगा, मैं आपको एक example के लिए दिखा देता हूं, Department of Higher Education की यहां पर आप गाइडलाइन देख सकते हैं, और यहां पर आपको date भी मिल जाएगी, कि यह 15-11-2020 तक अभी open है, और आप यहां पर देख सकते हैं, कि क्या यह guideline है, कितनी total scholarship मिलेगी, और क्या eligibility criteria रहेगा, यहां पर गया है, लेकिन कोई भी scholarship apply करने से पहले यहां पर आपको register करना होगा, तो registration किस तरीके से करना है, और registration करने के बाद scholarship पी लिए apply किस तरीके से करना है, वो मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा, registration को शुरू करने से पहले मैं आप आपको बता दूँ, आपके पास कुछ documents हैं, जो आपको अपने पास अभी रख लेने चाहिए, जो आपका registration के लिए easy रहेंगे, साथी साथ, अगर आप जो scholarship amount है, वो 50,000 से ज्यादा है, तो कुछ और अलग से document की जरूत होगी, वो भी मैं आपको बता दूगा, normal registration process के लिए यानि कि अगर आप scholarship अभी apply नहीं करना चाहते हैं, बाद में apply करना चाहते हैं, देखकर पूरा पढ़के, सिर्फ अभी register करना चाहते हैं, तो आपको आपका bank account number चाहिए होगा, अगर आप minor हैं, तो आप अपने parent का bank account number भी दे सकते हैं, साथी साथ आपको verification के लिए अपना आधार number चाहिए होगा, यानि कि यहाँ पर national scholarship portal पर account बनाने के लिए, यह दो चीज़े minimum आपको चाहिए होगी, उसके बाद यहाँ पर आप account अपना एक तरीके से create कर सकते हैं, और account बनने के बाद scholarship apply जब आप करेंगे, वहाँ पर आपको कुछ और documents चाहिए होगे, जैसा कि आपके school certificate आपका, अगर income certificate की required है, parents की वह आपको चाहिए होगा, domicile आपका यहाँ पर लगेगा, और school की तरफ से आपके marks की, जो भी एक mark sheet वगएरा जो आपको scholarship के लिए देनी होगी, वो सारे documents भी मैं आपको बताऊँगा, साथी साथ मैं आपको बता दूँ, जो इस national scholarship portal स पैसा आएगा, वो आपके direct bank में आएगा, तो आप आधार नंबर, phone नंबर और bank नंबर जो भी दें, वो सोच समझ कर दीजेगा, क्योंकि सीधा direct पैसा bank में आएगा, किसी school को, institute को, या आपको अलग से cash, या किसी के थूर नहीं मिलेगा, तो इन सब बातों का आपको ध्या पर क्लिक करने को, यहां आपको date of birth वगरा, यह सारी चीज़े, state of domicile, यानि आपके state का आपके पास permanent address है, और यह सारी चीज़े scholarship category, pre-metric, post-metric, जैसे मैंने बताया, first to 10th, और 10th के बाद, name of student, mobile number, email ID, यह सारी चीज़े, यहां पर आपको पहले भी बता दी गई है, उसके आप यहां पर यह तीनों option को select करेंगे, और continue बटन पर प्रेस करेंगे, यहां आने के बाद आपको state choose करना है, कोई भी आप, मैं आपको example के यह तौर पर यहां पर सारी चीज़े दिखा रहा हूं, pre-metric, post-metric, जो भी आपकी category यानि आप, दस्वी तक का कोई scholarship लेना चाहते है, तो pre-metric select कीजेगा, और दस्वी के बाद का है, तो post-metric आपको select करना है, यहां पर मैं example के लिए post-metric कर रहा हूं, name of student यहां पर आपको देना है, scheme type, scholarship scheme, यहां पर IR incentive scheme है, date of worth आपको देना है, आपको यहां ध्यान रखना है, name और date of worth जो आप, आपके आधार card पर हो, व यहां पर बेकार चला जाएगा, यह मैं जो values हैं, वो एक example के तौर पर आपको दिखा रहा हूं, यह यहां पर, उसके बाद आपको अपना bank FSE code देना होगा, bank account number देना होगा, bank name यहां पर देना होगा, identification के लिए यहां पर आधार number चूज करेंगे, आपको यहां पर आधार number अपना enter करना होगा, और उसके बाद जो एक code है, यहां पर एक code है, यह enter करने के बाद यह तीनों values आप select करेंगे, और register बटन पर click करने के बाद आपको इस तरीकी की screen दिखाई देगी, जहां पर आपको अपना application ID track करने के लिए मिल जाएगा, और continue बटन पर जब आप प्रे किन होगी, वो कुछ इस तरीके से होगी, मैं आपको दिखा देता हूँ, आप यहां पर आ जाएंगे, और आपको यहां पर जो आपका application ID मिला है, वो application ID यहां पर आप enter करेंगे, और आपके mobile number पर एक यहां जब आप अपना OTP से verify कर देंगे, पासवर्ड भी भेज आ जाए करेंगे, उसके बाद यहां पर मैं आपको एक example दिखा देता हूँ, जब आप application form पर click करेंगे, तो यहां आपको ऊपर कुछ अपनी basic जानकारी देनी होगी, जैसे आपका religion, आपकी annual income, mother, father का नाम और बागी सारी जानकारी जो कि यह भी मैंने hide कर दिया, उसके लावा यहां पर आपको अपना institute select करना होगा, आप अपना institute यहां देख सकते हैं, इस तरीके से आप select कर सकते हैं, आप state और district में जाकर institute select कर सकते हैं, मैं आपको एक example दिखा देता हूँ, और यह select करने के बाद आपको अपनी, आपकी previous class, यानि कि जैसे मैंने 11th के लिए apply किया है, present class अग कौन सा year है, क्योंकि 11th है, तो यहां आप one select करेंगे, उसके बाद आप previous board कौन सा था, यहां मैंने CBSC select किया है, कौन सी class आपने कब शुरू की थी, वो जानकारी आपको देनी होगी, कौन से साल में pass out थे, आपका role number क्या था, कौन से board से आपने pass किया, यह सारी जानकारी आप को देने होगी, साथ ही साथ आपका जो bank account number है, वो और IFSC code नीचे दिख रहा होगा, यह सारी जानकारी देने के बाद, आप save and continue पर press करेंगे, save and continue पर press करने के बाद आप देख सकते हैं, आपको इस तरीके से स्क्रीन दिखाई देगी, जहां पर आपको अपना district select करना है, और आपका जो भी यहां पर blog या तालुक है, वो select करना है, और pin code वगेरा कि जब आप जानकारी डालेंगे, तो यहां पर आपको, जो भी आपके state और जो आपने जानकारी दिया है, जैसे आपने जो आपनी काटेगरी है, जनल है, SC, ST, Muslim, जो भी आपने काटेगरी select किया है, उसके basis पे और जो आपने state select किया है, या family की income select किया है, उसके basis पे आपको यहां पर एक scheme दिखाई देंगी, जो आपके लिए applicable होंगी, जैसा कि म यहां पर save as draft का option आ रहा है, otherwise यहां पर select आपको option मिलेंगे, कौन-कौन सी scheme आपके लिए applicable है, और आप उसमें apply कर सकते हैं, किस तरीके से screen होगी, क्या document होंगे, वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ, उससे पहले मैं आपको बता दूँ, left hand side पर print your application आप कर सकते हैं, आप अ सकते हैं, अगर आपके state और आपकी जो जानकारी दिये है, उस जानकारी के base पर कोई scheme अगर valid होगी, तो यहां पर इस तरीके से scheme लिस्ट हो जाएगी, उसे आपको select करना है, और अगर 50,000 से जादा है, तो यह से की कुछ जानकारी है, domicile certificate है, scan copy of mark sheet or last exam, और इसके लावा scan copy of student identity का, यह सारी चीज़े आपको यहां पर upload करनी होगी, यह आप देख सकते हैं, यह सारी चीज़े जब आप upload कर देंगे, उसके बाद, आप देख सकते हैं, आपको अपनी passbook भी upload करनी होगी, account number और नाम आपका mention होना चाहिए, parents का income certificate आपको लगाना होगा, अपना photograph आपको सकते हैं, अपनी दीगई जानकारी को, अगर एक बड़ी submit करने के बाद, कोई जानकारी आप चेंज नहीं करेंगे, जब तक कि नोडल officer उसे एक आपको withdraw करने का option ना दे, तो इस तरीके से आप जो है, national scholarship portal पर जाकर scholarship के लिए apply कर सकते हैं, मैं उम्मीद करता हूँ दोस्तों आप national scholarship portal पर apply कर सकते हैं, इस तरीके का यह process है, बढ़ा ही simple process है, फिर से मैं एक बार ही document बता देता हूँ, अगर आप सिर्फ registration कर रहे हैं, तो आपके पास आपके bank account की detail और आपका आधार number होना चाहिए, अगर आप scholarship apply करना चाहते हैं, तो उस case में आपके पास जो यहाँ प आपके account में पैसा transfer होगा, धन्यवाद दोस्तों, जैहन!